मुझा नमस्कार आप देख रहें इंडियन प्राइम न्यूज और मैं आपके साथ विजयाद हो तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर क्यों उन्नाव में कुरोना कर्फियों के दारान सब्जी का ठेला लगाने एक लड़के को भारी पड़ गया आरोप है कि पुलिस ने सब्जी विक्रिता को कर्फियों का उलंगन करने पर इतना पीटा कि उसकी मौत हो गई घटना की जानकारी जब स्थानी लोगों को हुई तो सैक्रों की संख्या में लोग सड़क पर उतर आए लोगों ने उन्नाव लगनाव हाईवे पर सवरक कर चक्का जाम कर दिया पाच घंटे तक चल इस हंगावे के बाद स्पी रे आरोपी पुलिस कर्मियों को सस्पेंट कर दिया स्पी उडनाव ससी शेखर के नुसार परिजनों की तहरीर पर कुटवाली में आरोपी सिपाही विजचादुरी और होमगाष सत्य प्रकास खिलाफ हत्या का मुगत्मा दच कर लिया गया है मुगत्मा लिखे जाने के बाद प्रदर्शिंकारी धीरे धीरे घर चले गए रात करीब 10 बजे पुलिस ने सफ कबजे में लेकर पोश्ट माटन के लिए भेज दिया मितक के परिजनों का मुआफजा संबंदित मदद के लिए जिलापरशाशन के जरिया स्वैशन दिया गया है मामलाव नाव के महला भटपूरी का है यहां 17 साल का फैसल घर के बाहर सबजी बेच रहा था आरोप है कि दुपहर में नगर पुलिस चौकी का एक सिपाही और होम गाड उसके पास पहुचा और कोरोना कर्फ्यों के नेमों का उलंगन करने की बात कहते हुए फैजल की पिटाई सुरू कर दी परिजनों का कहना है कि सिपाही और होम गाड फैसल को लाठी डंडों से पीटते हुए चौराहे तक ले गए फिर जीप में डाल कर उसे कवतवाली ले गए जीप में भी लगातार उसे पीटने का आरोप है जाता चोट लगने से फैसल की हलत बिगड गई पुलिस उसे सामोदाइक स्वास केंदर ले गई लेकिन तब तक उसकी मौत हो गई थी फैसल की मौत की ख़वर मिलते ही सैकडों की भीड सामोदाइक स्वास केंदर पहुच गई पुलिस ने समझा कर हॉस्पिटल से हटाया तो आक्रोशित लोग नागरिक तिकोनिया पार के साम ने चुट गए और लखनाउ हाईवे को चांग कर दिया सबजी विकरता फैसल के परिजन सरकार और पुलिस से 50 लाग की मौवजे की मांग पर अड़े हैं परिजनों ने घर के एक सबस्ते को सरकारी मौवजे देने की मांग भी की है ग्रोई पोच आई पेन सबस्ते मादी के पेरीन के अधार पर फैसराय पन्लिकरिक्श कर लिया गया है इसमें दो आरप्चियों और एक वांगास को नाम दिखिया गया है इनों को हुद्विक्श कर गया गया और इसमें अब्रे बिच्णाद को कारवाली पीचित झाल झाल